साथियों नमस्कार, स्वागत है आपका इस यूट्यूब चैनल Rk Knowledge Electrical में। दोस्तों अपन एक बार फिर उपस्थित हुए हैं आपके सामने online test नंबर जो 12 हुआ था उसकी Answer key के साथ में। और इस टेस्ट में जो अपने टॉपिक लिया था वो टॉपिक था चुंबक, यानी इस क्वेश्चन में जो Electrician theory से जो चुंबक वाला टॉपिक है उससे रिलेटेड टोटल 15 क्वेश्चन थे, तो उन क्वेश्चनों पर अपन बात करने वाले हैं। यदि आपने ये टेस्ट दिया है तो आप इस वीडियो को ज़रूर देखें और अपने Answer key का मिलान करें। अगर आपने टेस्ट नहीं दिया है फिर भी आप इस वीडियो को ज़रूर देख सकते हैं। इसमें आपको Electrician theory के चुंबक वाले टॉपिक से टोटल महत्वपूर्ण 15 क्वेश्चन आपको मिलने वाले हैं, तो उन पर ही अपन बात करेंगे आज। तो चलते हैं फर्स्ट क्वेश्चन की तरफ। सिंपल पेपर था तो आपको आसानी से समझ में आ ही जाएगा। जिन्होंने टेस्ट दिया है वो अपने क्वेश्चन का मिलान ध्यान से ज़रूर करें, क्योंकि क्वेश्चन का सीरियल नंबर और ऑप्शन का सीरियल सीक्वेंस जो है वो चेंज, चेंज होता रहता है। हर पेपर में अलग सीक्वेंस रहता है ये, तो सबके अलग-अलग सीक्वेंस आएगा, तो अपने क्वेश्चन का मिलान आप ध्यानपूर्वक जरूर करें। तो चलते हैं फर्स्ट क्वेश्चन की तरफ। और फर्स्ट क्वेश्चन है अपना, तो फर्स्ट क्वेश्चन है पदार्थ जिनको चुंबकीय क्षेत्र में रखने पर उनकी चुंबकीय तीव्रता घट जाती है वह क्या कहलाते हैं। ऐसे पदार्थ आपको बताने हैं जिनको चुंबकीय क्षेत्र में रखने पर उनकी चुंबकीय तीव्रता जो है वो कमज़ोर हो जाती है, यानी घट जाती है, कम हो जाती है। तो ऐसे पदार्थ अपने डाया चुंबकीय मैग्नेट कहलाते हैं, यानी प्रतिचुंबकीय पदार्थ कहलाते हैं। लो चुंबकीय पदार्थ वो होते हैं जिनकी चुंबकशीलता इक्कीस, इक्कीस से अधिक होती है, बहुत अधिक होती है, 1000 तक होती है। अनुचुंबकीय वह पदार्थ होते हैं जिनकी चुंबकशीलता इकाई से कुछ ही अधिक होती है, तो वो अपने अनुचुंबकीय पदार्थ कहलाते हैं। यहाँ पर यहाँ पे डायामैग्नेटिक आएगा, यानी प्रतिचुंबकीय पदार्थ आएंगे। ऐसे वे पदार्थ होते हैं जिनकी चुंबकीय तीव्रता जो है वो घट जाती है इनको चुंबकीय क्षेत्र में रखने पर। तो फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर अपना होगा प्रतिचुंबकीय पदार्थ। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर 2 है, फेराडे के विद्युत चुंबकीय प्रेरण नियम के अनुसार किस प्रत्यावर्ती प्रकार के चुंबकीय क्षेत्र में किसी चालक को पूर्ण गति से घुमा दिया जाए तो प्रेरित ईएमएफ क्या होगा। देखिए कुछ दोस्तों, ये क्वेश्चन जो है बहुत सिंपल था, यदि आप इसको ध्यान से पढ़ते तो बहुत क्वेश्चन इसका आंसर आप आसानी से दे सकते हैं। देखो फेराडे के नियम के अनुसार प्रथम नियम में ये दो शर्तें होती है कि किसी प्रत्यावर्ती चुंबकीय क्षेत्र में चालक को रख दिया जाता है तो उसमें ईएमएफ उत्पन्न हो जाता है, या फिर किसी स्थिर चुंबकीय क्षेत्र में चालक को घुमा दिया जाता है तो उसमें ईएमएफ उत्पन्न हो जाता है। तो आप इस क्वेश्चन को ध्यान से पढ़िए।
इसमें जो है देखो आपको लिखा है कि किसी प्रत्यावर्ती प्रकार के चुंबकीय क्षेत्र में किसी चालक को घुमा दिया जाए, यानी प्रत्यावर्ती प्रकार का चुंबकीय क्षेत्र भी है और चालक भी गति कर रहा है, तो इस प्रकार से दोनों के बीच में कोई सापेक्ष गति नहीं होगी और ये इसमें कोई भी ईएमएफ उत्पन्न नहीं होगा, इसलिए इस क्वेश्चन का आंसर आएगा शून्य। तो मेरे ख्याल से ये समझ में आएगा आपको क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है तीन नंबर क्वेश्चन देखिए। क्वेश्चन नंबर तीन है, चुंबकीय फ्लक्स घनत्व का मात्रक क्या है? चुंबकीय फ्लक्स घनत्व है, इसका प्रतीक जो है ये बी होता है और इसका मात्रक जो है वो वेबर प्रति मीटर स्क्वायर होता है। तो ऐसा कोई ऑप्शन है नहीं, हालांकि वेबर प्रति मीटर है, ये वेबर प्रति मीटर स्क्वायर होता तो ये आंसर सही होता। तो आपको ये भी पता होगा कि एक वेबर प्रति मीटर स्क्वायर बराबर होता है एक टेस्ला, इसलिए इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा टेस्ला। तो इस क्वेश्चन का आंसर हो गया है टेस्ला। क्वेश्चन नंबर चार है, बिस्मिथ, एंटीमनी आदि किस प्रकार के चुंबकीय पदार्थ है? बिस्मिथ है, एंटीमनी है आदि ये जो है अपने डायमैग्नेटिक पदार्थ की श्रेणी में आते हैं, इसलिए इस क्वेश्चन का आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, यानी डायामैग्नेटिक यानी प्रतिचुंबकीय पदार्थ ये होते हैं। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर पाँच है, बहुत सिंपल पेपर था, क्वेश्चन बहुत सिंपल थे। क्वेश्चन नंबर पाँच है, एक सौ टर्न वाली कॉइल में आठ एम्पियर की धारा प्रवाहित करने पर उत्पन्न चुंबकीय वाहक बल क्या होगा? देखिए आपको पता करना है यहाँ पे एमएमएफ, और एमएमएफ बराबर होता है जो है एन इंटू आई, ये इसका फॉर्मूला होता है। एन होता है टर्नों की संख्या, आई होती है धारा। टर्न है अपने पास सौ और धारा जो है वो है अपने पास आठ एम्पियर। तो इसको गुणा करेंगे तब इसका आंसर आ जाएगा आठ आठ सौ एम्पियर टर्न। तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी आठ सौ एम्पियर टर्न। चलते हैं क्वेश्चन नंबर छः की तरफ। क्वेश्चन नंबर छः है, हिस्टेरिसिस हानि कम करने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? बहुत सिंपल है, ये चुंबकीय सतियों का एक प्रकार होता है जो लो सती का एक प्रकार होता है इसमें। तो हिस्टेरिसिस हानियों को कम करने के लिए आपको जो है सिलिकॉन स्टील की कोर प्रयोग करनी पड़ती है। तो यहाँ पर ऑप्शन बी जो है वो राइट आंसर होगा। कई लोग इस पर आंसर कर रहे हैं, ये स्टेनलेस स्टील है ना कि सिलिकॉन स्टील, इसलिए इस क्वेश्चन का आंसर ऑप्शन बी होगा। सिलिकॉन स्टील के कोर प्रयोग करने से अपनी हिस्टेरिसिस हानि कम हो जाती है। लेमिनेटेड कोर करने से, लेमिनेटेड कोर प्रयोग करने से अपनी एडी धारा हानि जो है वो कम होती है। <clears throat> टंगस्टन का अपने लैंप का फिलामेंट होता ही है। क्वेश्चन नंबर सात है, किसी 50 टर्न वाली कॉइल में धारा 5 एम्पियर से बढ़ाकर 10 एम्पियर करने पर एमएमएफ में होने वाला परिवर्तन क्या होगा? देखिए दोस्तों, इस क्वेश्चन को ध्यान से समझिए। आप यहाँ पे बता रखा है कि एमएमएफ में कितना परिवर्तन होगा, ये नहीं पूछा है कि एमएमएफ कितना होगा, परिवर्तन पूछा है। तो परिवर्तन देखिए पहले कितना था और बाद में कितना हो गया, ये निकाल लीजिए, उनको घटा देंगे तो आंसर आ जाएगा। देखिए एमएमएफ का सूत्र अभी अपन ने बताया है था एन इंटू आई होता है, यानी इसके अनुसार अपन जब करेंगे तो 50 टर्न हो गए और धारा पहले थे 5 एम्पियर थी, तो इसको जब करते हैं तो ये आ जाता है अपने पास 250 एम्पियर टर्न। अब अपन ने धारा को क्या कर दिया है, धारा को जो है अपन ने 5 से बढ़ाकर 10 कर दिया है, यानी अब ये सूत्र हो जाएगा एन इंटू आई, एन की जगह 50 लिख देंगे, आई की जगह इस बार 10 लिखेंगे। तो इसको करेंगे तो ये आ जाएगा 500, यानी पहले 250 था अब हो गया 500, तो अंतर कितना आया 250 का, इसलिए इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा 250 एम्पियर टर्न। तो ऑप्शन नंबर ए जो है वो इसका राइट आंसर हो जाएगा 250 टर्न। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर 8 है, चुंबकीय सुई यानी कंपास में किस प्रकार के चुंबक का प्रयोग होता है? चुंबकीय सुई इनके अंदर स्थायी चुंबक होता है यानी परमानेंट मैग्नेट होता है, बिल्कुल सिंपल है। तो इस क्वेश्चन का आंसर आ जाएगा option B permanent magnet. Question number 9 है, अस्थायी चुंबक के भंडारण के दौरान उनके सिरों पर यानी पोल पर क्या लगाना चाहिए? देखो ये क्वेश्चन आप अगर थोड़ा इसमें भी अगर ध्यान से देखते तो आपको ये क्वेश्चन भी बहुत सिंपल लगता है। इसमें कह रहा है कि अस्थायी चुंबक, अस्थायी चुंबक जो है अपन उनको कहते हैं जो विद्युत चुंबक होते हैं, और विद्युत चुंबक का कभी भी भंडारण नहीं किया जा सकता है, तो इसलिए उनके सिरों पर कोई भी या कुछ भी नहीं लगाया जाता। देखो चुंबकीय रक्षक और कीपर जो है ये स्थायी चुंबक के पोल पर लगाया जाता है ताकि उनका चुंबकीय गुण जो है वो लंबे समय तक बना रहे, यानी उनको जब भंडारण अपन करते हैं तब उनके सिरों पर अपन कीपर या चुंबकीय रक्षक लगाते हैं। तो अस्थायी चुंबक विद्युत चुंबक होते हैं तो उन पर अपन किसी प्रकार का कीपर या चुंबकीय रक्षक नहीं लगाते हैं। तो इस क्वेश्चन इसके कोई भी ऑप्शन सही नहीं है, इसलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर जो होगा वो होगा अपना ऑप्शन डी, इनमें से कोई नहीं। चलते हैं क्वेश्चन नंबर 10 की तरफ। क्वेश्चन नंबर 10 है, सोलेनॉइड का प्रयोग निम्न में से किसमें नहीं होता है, यानी कॉइल का प्रयोग किसमें नहीं होता है। इस क्वेश्चन को तो आप आसानी से दे सकते हैं, तो इसका सीधा सा आंसर दिख ही रहा है, सेल के अंदर जो है अपनी कॉइल नहीं होती है, मोटर के अंदर कॉइल होती है, विद्युत घंटी में भी कॉइल होती है, तो उपयोग सभी आ नहीं सकता क्योंकि सेल है। तो यहाँ पर और सेल जो है ये इसका राइट आंसर हो जाएगा, यानी सेल में कोई भी कॉइल प्रयोग नहीं होती है। क्वेश्चन नंबर 11 है, चुंबकीय पदार्थ के अवशिष्ट चुंबकत्व को समाप्त करने वाला बल क्या कहलाता है? चुंबकीय पदार्थ के अवशिष्ट चुंबकत्व को कम करने वाला या समाप्त करने वाला बल कोरोसिव फोर्स कहलाता है, जिसको हिंदी में अपन निग्राही बल कहते हैं। इसलिए इस क्वेश्चन का आंसर जो है वो होगा अपना ऑप्शन बी, निग्राही बल। क्वेश्चन नंबर ग्यारह बारह है, जब समान दिशा में धारा ले जाने वाले दो समांतर चालकों को पास में रखा जाता है तो चालक क्या अनुभव करते हैं? देखो कोई दो समांतर चालक है, उनके उन इस प्रकार से ये चालक है और ये जो है धारा ले जा रहे हैं। अब ये क्वेश्चन में अपन को ये नहीं बताया कि धारा किस दिशा में है, तो ऐसा नहीं बताया तो अपन को आपको मानना है कि इसके धारा जो है वो विपरीत हो सकती है या समान हो सकती है, तो आपको इससे कोई रिलेशन नहीं रखना है, आपको सीधा इसका आंसर करना है कि इनके बीच में आकर्षण बल होगा, यानी दो समांतर चालक यदि पास में रखे हुए हैं और इनमें विद्युत धारा प्रवाहित हो रही है तो इनके बीच में आकर्षण बल ही होगा। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, आकर्षण बल। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर तेरह है, चुंबक के निर्माण की कौन सी विधि को पोल चार्जर विधि कहते हैं? तो प्रेरण विधि को अपन पोल चार्जर विधि कहते हैं, प्रेरण विधि है। ये सभी चुंबक बनाने की विधियां ही है, इसलिए इस प्रेरण विधि का अपना जो उपयोग है इसी को अपन पोल चार्जर विधि कहते हैं। क्वेश्चन नंबर चौदह है, किस प्रक-, किस में चुंबकीय प्रभाव का प्रयोग नहीं होता है? चुंबकीय प्रभाव किसमें नहीं होता है? देखो रिले में कॉइल होती है तो इसके अंदर चुंबकीय प्रभाव होता है, जनरेटर में होता ही है, डीसी मोटर में होता है, विद्युत आयरन, विद्युत आयरन यानी फ्रेस के अंदर अपने चुंबकीय प्रभाव नहीं होता है, वहाँ पर उष्मीय प्रभाव होता है, धारा का उष्मीय प्रभाव होता है। तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, विद्युत आयरन। क्वेश्चन नंबर पंद्रह यानी इस, इस वीडियो का अपना लास्ट क्वेश्चन है, हिस्टेरिसिस वक्र में कौन सी राशि पश्चगामी होती है? देखिए हिस्टेरिसिस वक्र जो है ये चुंबकीय फ्लक्स घनत्व और चुंबकीय बल के बीच में खींचा जाता है, तो ये इस प्रकार से खींचा जाता है। देखिए इसको ध्यान से समझिए, इस प्रकार से ये होता है। तो यहाँ पर तो होता है अपना चुंबकीय बल यानी एच, और यहाँ पे होता है चुंबकीय फ्लक्स घनत्व। तो ये जो है इस प्रकार से आगे बढ़ता है, लेकिन फिर वापस जब इसकी घटाते हैं तो ये चुंबकीय बल को वापस जब कम करते हैं तो फ्लक्स घनत्व इसके साथ में नहीं घटता है और पीछे की तरफ रह जाता है। और तो इसमें पीछे जो है वो कौन रहता है, अपना चुंबकीय फ्लक्स घनत्व रहता है। तो ये अपना इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, चुंबकीय फ्लक्स घनत्व। ध्यान रखिए आपसे ऐसा भी पूछा जा सकता है हिस्टेरिसिस वक्र को और किस नाम से जानते हैं, तो चुंबकीय वक्र के नाम से जानते हैं। किसके बीच में खींचा जाता है, तो बी और एच के बीच में खींचा जाता है, यानी चुंबकीय फ्लक्स घनत्व और चुंबकीय बल के बीच में खींचा जाता है। पश्चगामी राशि यानी लेगिंग में कौन सी राशि रहती है, तो अपनी चुंबकीय फ्लक्स घनत्व रहती है। लीडिंग पूछता तो चुंबकीय बल जो है वो लीडिंग राशि में रहता है। हमेशा इसमें चुंबकीय फ्लक्स घनत्व चुंबकीय बल से पीछे रह जाता है, इसी को अपन अवशिष्ट चुंबकत्व कहते हैं। ये जो हिस्सा यहाँ पे पीछे रह गया है, बच गया है, इसे अवशिष्ट चुंबकत्व कहते हैं। और इसको समाप्त करने के लिए जो बल लगाते हैं उसको ही अपन निग्राही बल कहते हैं। तो मेरे ख्याल से इस वीडियो में आपने कुछ नया सीखा, ज़रूर सीखा होगा। ऐसे टेस्ट आप और भी दे सकते हैं, अपने चैनल के साथ में आप जुड़ सकते हैं। तो हर संडे या मंडे को आपको जो है ये टेस्ट करवाए जाते हैं।